हेलो साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम है रवि और आप मेरे साथ कर रहे हो अपनी CTET के लिए MATHS PEDAGOGY की क्लासेस की सीरीज हमारी चल रही है, जो आपको यहाँ से 10 से 15 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे एग्जाम में। तो आप हमारे साथ लगातार बने रहिए और अपनी प्रैक्टिस को जारी रखिए। आप देखिए कि किस प्रकार के क्वेश्चन बन चुके हैं और किस प्रकार के क्वेश्चन बनने वाले हैं। तो अब चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की क्लास। एक बार सभी को जोड़ लेंगे, जितने लोग हमारे साथ जुड़ चुके हैं क्लास को शेयर कर दीजिए सभी के पास में। उसके बाद शुरू करते हैं अपनी क्लास। एक बार सभी को वीडियो शेयर कर देंगे आप लोग, उसके बाद में हम शुरुआत करते हैं अपनी क्लास की। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी क्लास। आज का पहला क्वेश्चन है, एनसीएफ 2005 के अनुसार प्राथमिक स्तर पर परीक्षा को डॉट डॉट के लिए छात्रों की पहुंच बनानी चाहिए। आपको बताना है इसमें क्या भरना है हमें। इसका आंसर हो जाएगा साथियों ऑप्शन नंबर थ्री क्या हो जाएगा, वास्तविक जीवन के आसपास की गतिविधियों पर ध्यान देने के लिए छात्रों की पहुंच बनानी चाहिए। ऑप्शन नंबर थ्री सही हो जाएगा इसका। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगर आपने वीडियो शेयर नहीं किया तो कृपया शेयर कर दीजिए। एक बार सभी को जोड़ लें साथियों, एक बार सभी को जोड़ लीजिए, फिर अपनी करते हैं आज की बेहतरीन क्लास। देखते हैं दूसरा क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन है, गणित की एक अच्छी पाठ्यपुस्तक की विशेषता होनी चाहिए। क्या कह रहा है कि गणित की एक अच्छी पाठ्यपुस्तक की क्या विशेषता होनी चाहिए। पहला ऑप्शन है अभ्यास के कई हल किए गए उदाहरण और कुछ प्रश्न, अभ्यास के हल किए गए उदाहरण और पर्याप्त प्रश्न। तीसरा है सभी अभ्यास हल किए गए हों। चौथा इनमें से कोई नहीं। तो बताइए क्या ऑप्शन हो जाएगा इनमें। गणित की एक अच्छी पाठ्यपुस्तक की विशेषता क्या होनी चाहिए? अभ्यास के हल किए गए उदाहरण हो और पर्याप्त प्रश्न हो, ये बिल्कुल सही है। ऑप्शन नंबर दो इसका सही हो जाएगा। तो इसका आगे देखते हैं, गणित सीखने के प्रति शिक्षार्थियों की रुचि बनाने का प्रभावी तरीका क्या है? पहला ऑप्शन है शिक्षण विषय शिक्षार्थी अनुभव से संबंधित होना चाहिए। दूसरा है शिक्षार्थी द्वारा पूर्व अर्जित ज्ञान को पुनः याद करना। तीसरा है अवधारणा के अनुप्रयोगों को दैनिक जीवन स्थितियों के साथ संबंधित करना। चौथा है उपरोक्त सभी। तो बताइए इनमें से कौन सा ऑप्शन हो जाएगा। गणित सीखने के प्रति शिक्षार्थियों की रुचि बनाने का सबसे प्रभावी तरीका साथियों, पहला भी है कि शिक्षण विषय शिक्षार्थी अनुभव से संबंधित होना चाहिए। दूसरा भी है शिक्षार्थी द्वारा पूर्व अर्जित ज्ञान को पुनः याद कराना। अगर आप एक बार कोई चीज़ बताने के बाद में उनको याद नहीं करवाओगे तो एक दो महीने के बाद में बच्चे दोबारा से सब कुछ भूल जाएंगे, फिर कोई मतलब ही नहीं है पढ़ाने का। इसीलिए उनको पुनः भी याद करवाते रहना चाहिए। और तीसरा है अवधारणा के अनुप्रयोग को दैनिक जीवन स्थितियों के साथ संबंधित करना, यानी इसके उपरोक्त सभी आंसर सही हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर फोर इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मानव जीवन की डॉट गतिविधियों में गणित का सबसे अधिक उपयोग प्रयोग होता है। तो आपको बताना है कि मानव जीवन की गतिविधियों में सबसे अधिक प्रयोग किसका होता है? सांस्कृतिक, मनोवैज्ञानिक, आर्थिक या सामाजिक।
तो बताइए क्या हो जाएगा इसमें? क्वेश्चन नंबर चार का आंसर कीजिए सभी लोग एक बार। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, क्या हो जाएगा? मानव जीवन की मनोवैज्ञानिक गतिविधियों में गणित का सबसे अधिक प्रयोग होता है। क्या हो जाएगा? मनोवैज्ञानिक, ऑप्शन नंबर टू इसका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चार का अगला क्वेश्चन देखते हैं। यदि सात क्रमागत संख्याओं का औसत तैंतीस हो तो इनमें से सबसे बड़ी संख्या कौन सी हो जाएगी? आपको बताना है कि यदि किसी सात क्रमागत संख्याओं का औसत तैंतीस हो, मान लीजिए ये सात क्रमागत संख्याएं दी गई हैं, तो पूछ रहा है कि इनमें से सबसे बड़ी संख्या कौन सी हो जाएगी, तो आपको आंसर देना था। तो मान लीजिए कि सात क्रमागत संख्याओं का औसत जो है तैंतीस है, यानी ये सात संख्याएं हैं, इनके बीच में आ, आ जाएगा तैंतीस वाली संख्याएं। उसके बाद में यहाँ पे हो जाएगा चौंतीस, यहाँ पे हो जाएगा पैंतीस, और यहाँ पे हो जाएगा छत्तीस। इधर की बात कर लें तो इधर हो जाएगा बत्तीस, इधर हो जाएगा इकतीस, इधर हो जाएगा तीस। तो अब आपसे क्वेश्चन में कुछ भी पूछ सकता है कि सात क्रमागत संख्याओं का औसत तैंतीस है तो इनमें से सबसे छोटी संख्या क्या हो जाएगी? तीस हो जाएगी। अब यहाँ पे पूछ रहा है सबसे बड़ी संख्या, सबसे बड़ी संख्या इसमें कौन हो गई? छत्तीस हो गई, यानी ऑप्शन नंबर थ्री इसका बिल्कुल सही हो जाएगा, इसमें हो गई छत्तीस नंबर। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, बालकों को कम से कम बताना चाहिए कि उन्हें अधिक से अधिक स्वयं सोच निकालने के लिए प्रेरित करना चाहिए। सिद्धांत लागू हो कि बालकों को कम से कम बताना चाहिए एवं उन्हें अधिक से अधिक स्वयं सोच निकालने के लिए प्रेरित करना चाहिए। सिद्धांत लागू होता है निगमन विधि, ह्यूरिस्टिक विधि, आगमन विधि या फिर प्रोजेक्ट विधि। तो बताइए इसमें कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर छः का हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, क्या हो जाएगा? ह्यूरिस्टिक विधि। क्या हो जाएगा? ह्यूरिस्टिक विधि ये कहती है कि बालकों को कम से कम बताना चाहिए, उन्हें स्वयं अपने दिमाग से ज़्यादा से ज़्यादा सोचना और समझना चाहिए। आगे देखते हैं, वैज्ञानिक विधि पर आधारित उपरोक्त विधि है। आपको बताना है कि वैज्ञानिक विधि पर आधारित उपयुक्त विधि में से कौन सी हो जाएगी? प्रायोजन विधि, निगमन विधि, अधिगम अनुभव कितने प्रभावी रहे हैं या फिर उपयुक्त सभी। तो बताइए इनमें से कौन सा ऑप्शन हो जाएगा सही। क्वेश्चन नंबर सात का सभी लोग आंसर करेंगे। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, ये सारे के सारे सही हैं, वैज्ञानिक विधि पर आधारित हैं, क्या प्रायोजन विधि भी है, निगमन विधि भी है और अधिगम अनुभव कितने प्रभावी रहे यह भी वैज्ञानिक विधि पर ही आधारित है, यानी इसका ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत प्रायोजना विधि का नहीं है, आपको बताना है। इनमें से कौन सा ऐसा सिद्धांत है जो प्रायोजना विधि का नहीं है? पहला है क्रियाशीलता, दूसरा है वास्तविकता, तीसरा है मूल्यांकन, चौथा है उपयोगिता।
तो बताइए निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत जो है प्रायोजना विधि का नहीं है? क्वेश्चन नंबर आठ का हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, क्या हो जाएगा? मूल्यांकन जो है वो प्रायोजना विधि का नहीं है, मूल्यांकन प्रायोजना विधि में नहीं आता। आगे देखते हैं, जिस विधि से पहले उदाहरण बाद में नियम बताए जाते हैं वह क्या है? आपको बताना है कि इनमें से ऐसी कौन सी विधि है जिसमें पहले उदाहरण बताए जाते हैं बाद में नियम बताए जाते हैं। तो आंसर कर दीजिए, आगमन विधि है, निगमन विधि है, समस्या विधि है, फिर ह्यूरिस्टिक विधि है। काफ़ी आसान क्वेश्चन है, आपने ये सब पढ़ रख पढ़ भी रखा है और आपको याद भी होगा कि पहले उदाहरण और बाद में नियम किसमें होते हैं? आगमन विधि में होते हैं। किसमें होते हैं? आगमन विधि में क्या होता है? पहले उदाहरण होते हैं, बाद में नियम बताए जाते हैं। आगे देखते हैं, जिस विधि से पहले नियम बाद में उदाहरण बताए जाते हैं वह कौन सी है? अब उल्टा कर दिया गया है कि अब पूछ रहा है कि ऐसी कौन सी विधि है जिसमें पहले नियम और बाद में उदाहरण बताए जाते हैं, तो वो कौन सी विधि हो जाएगी? ऑप्शन है आगमन विधि, निगमन विधि, समस्या समाधान विधि या फिर ह्यूरिस्टिक विधि। तो बताइए अब कौन सा हो जाएगा इसमें ऑप्शन? क्वेश्चन नंबर दस में हो जाएगा निगमन विधि। क्या हो जाएगा? आगमन का उल्टा क्या होता है? निगमन, या निगमन का उल्टा क्या होता है? आगमन। तो इसमें हो जाएगा निगमन विधि। निगमन विधि क्या होती है? इस विधि में पहले नियम और बाद में उदाहरण बताए जाते हैं, और आगमन में क्या था? पहले उदाहरण और बाद में नियम बताए जाते थे। आगे देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, वास्तविक जीवन से गणित का संबंध बनाने के लिए और अंतर विषयों को विकसित करने के लिए निम्नलिखित में से किन मूल्यांकन योजनाओं का उपयोग किया जा किया जाता है? आपको ये बताना है। पहला है क्षेत्रीय पहला है क्षेत्रीय भ्रमण, मौखिक परीक्षा, ड्रिल, कार्यपत्रक। दूसरा है सर्वेक्षण, परियोजना, जांच सूची। तीसरा है क्षेत्रीय भ्रमण, मौखिक परीक्षा, जांच सूची। और चौथा है क्षेत्रीय भ्रमण, सर्वेक्षण और परियोजना। तो बताइए आप लोग इसमें कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर। क्या हो जाएगा? क्षेत्रीय भ्रमण, सर्वेक्षण और परियोजना। ये इसका बिल्कुल सही आंसर है। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये है क्वेश्चन, इसको आप याद रखना, ये कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है और उम्मीद है कि इसमें से कोई ना कोई क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएगा फिर से। अगला क्वेश्चन है, गणित के कक्षा कक्ष में दृष्टिबाधितों के लिए निम्नलिखित में से किसका प्रयोग शिक्षा साधनों के रूप में किया जा सकता है? आपको बताना है। पहला है टेलर का गिनतारा, दूसरा है भिन्न का किट, तीसरा है संख्या चार्ट। दूसरा ऑप्शन है संख्या चार्ट कंप्यूटर जियो बोर्ड, तीसरा है टेलर का गिनतारा कंप्यूटर जियो बोर्ड, चौथा है कंप्यूटर संख्या चार्ट और जियो बोर्ड। तो बताइए गणित के कक्षा कक्ष में दृष्टिबाधितों के लिए निम्नलिखित में से किसका प्रयोग शिक्षा साधनों के रूप में किया जा सकता है?
सभी लोग आंसर कर दीजिए क्वेश्चन नंबर बारह का। इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, क्या हो जाएगा? टेलर का गिनतारा, कंप्यूटर और जियो बोर्ड। क्या हो जाएगा? टेलर का गिनतारा, कंप्यूटर और जियो बोर्ड। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, एक एक अच्छा गणितज्ञ होने के लिए डॉट डॉट होता है। आपको बताना है क्या जरूरी होता है एक अच्छा गणितज्ञ होने के लिए। पहला है सवालों के उत्तर देने की तकनीक में निपुणता, दूसरा है अधिकतर सूत्रों को याद करना, चौथा है बहुत जल्दी सवालों को हल करना, चौथा है सभी अवधारणाओं को समझना, लागू करना और उनमें संबंध बनाना। तो बताइए एक अच्छा गणितज्ञ होने के लिए क्या जरूरी है। क्वेश्चन नंबर तेरह का सभी लोग आंसर करेंगे। आंसर कीजिए आप लोग। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, सभी अवधारणाओं को समझना, लागू करना और उनमें संबंध बनाना एक अच्छे गणितज्ञ की पहचान होती है। आगे देखते हैं, गणित विषय को सभ्यता व संस्कृति का दर्पण किस गणितज्ञ ने बताया है? आपको बताना है कि गणित विषय को सभ्यता व संस्कृति का दर्पण किस गणितज्ञ ने बताया है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह का आंसर कीजिए सभी लोग। इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, क्या हो जाएगा? हागबेन ने क्या कहा था कि गणित विषय को सभ्यता और संस्कृत का दर्पण हागबेन ने कहा था। ऑप्शन नंबर वन इसका सही हो जाएगा। देखते हैं आगे। आगे है गणित, गणित से संबंधित सिद्धांत शिरोमणि पुस्तक के लेखक कौन है? आपको बताना है सिद्धांत शिरोमणि पुस्तक के लेखक कौन है। महावीराचार्य हैं या फिर भास्कराचार्य द्वितीय हैं? तो आप लोग बताइए क्या हो जाएगा इसमें। इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, क्या हो जाएगा? भास्कराचार्य द्वितीय, ये इसका बिल्कुल सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, गणित की कक्षा में मंद बुद्धि या तीव्र बुद्धि दोनों तरह के छात्रों को अभ्यास कार्य में व्यस्त रखने के लिए शिक्षक को किस क्रम में अभ्यास करवाना चाहिए? तो बताइए इनमें से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। पहला है अज्ञात से ज्ञात की ओर, दूसरा है सरल से कठिन की ओर, तीसरा है कठिन से सरल की ओर, चौथा है उपरोक्त सभी। तो आपको क्या करना चाहिए कि मंद बुद्धि और तीव्र बुद्धि दोनों बालक अभ्यास कार्य में व्यस्त रहें। क्वेश्चन नंबर सत्रह का हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, क्या हो जाएगा? सरल से कठिन की ओर अभ्यास उनको दीजिए। इसमें क्या होगा? मंद बुद्धि और तीव्र बुद्धि दोनों तरीकों के छात्र अभ्यास कार्य में व्यस्त रहेंगे, सरल से कठिन की ओर। आगे देखते हैं, गणित के किस शाखा के शिक्षण का परम उद्देश्य है कि छात्रों को सावधानी पूर्वक तर्क करने की सक्रिय शक्ति का प्रशिक्षण। पहला है अंकगणित, दूसरा है बीजगणित, तीसरा है ज्यामितीय, चौथा है उपरोक्त सभी। तो बताइए इनमें से क्या हो जाएगा, ऑप्शन बताइए क्या हो जाएगा सही।
गणित के किस शाखा के शिक्षण का परम उद्देश्य है कि छात्रों को सावधानी पूर्वक तर्क करने की सक्रिय शक्ति का परीक्षण हो? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, क्या हो जाएगा? ज्यामितीय, ज्यामितीय, ये सही आंसर है इसका। अगला क्वेश्चन देखते हैं। खेल प्रकृति को शिक्षा देने का साधन है और बालक की शिक्षा उसकी प्रकृति के अनुसार होनी चाहिए। उपरोक्त कथन किसके द्वारा कहा गया आपको बताना है कि खेल प्रकृति को शिक्षा देने का साधन है और बालक की शिक्षा उसकी प्रकृति के अनुसार होनी चाहिए। उपरोक्त कथन किसके द्वारा कहा गया है? क्वेश्चन नंबर उन्नीस का सभी लोग आंसर कीजिए एक बार। तो यह हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, क्या हो जाएगा? मांटेसरी का। किसका कथन है ये? मांटेसरी का कथन है कि खेल प्रकृति को शिक्षा देने का साधन है और बालक की शिक्षा उसकी प्रकृति के अनुसार होनी चाहिए। आगे चलते हैं। किसी समीकरण के एक और कोई संख्या दूसरी ओर जाने में उसका चिन्ह क्या होता है? आपको बताना है कि कोई समीकरण दी हुई हो तो एक ओर से एक ओर से कोई संख्या जब दूसरी ओर जाती है तो उसका चिन्ह क्या हो जाता है? बदल जाता है, वही रहता है या फिर इनमें से कोई नहीं। एक ओर से दूसरी ओर जब संख्या जाती है तो उसका चिन्ह क्या हो जाता है साथियों? बदल जाता है। क्या हो जाता है? बदल जाता है। ये आपको याद रखना है, इसका चिन्ह बदल जाता है। अगला क्वेश्चन है, गणित के पाठ्य पुस्तक में विषय वस्तु का संगठन होना चाहिए। कैसा होना चाहिए? छात्र के अनुसार, शिक्षक के अनुसार, अभिभावक के अनुसार या फिर स्कूल के अनुसार। गणित की पाठ्य पुस्तक में विषय वस्तु का संगठन कैसा होना चाहिए? क्वेश्चन नंबर इक्कीस का हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, कैसा होना चाहिए? छात्र के अनुसार ही पाठ्य पुस्तक विषय में वस्तु का संगठन होना चाहिए। आगे देखते हैं, गणित से संबंधित एलिमेंट्स नामक पुस्तक के लेखक कौन थे? आपको बताना है। गणित से संबंधित एलिमेंट्स नामक पुस्तक के लेखक कौन थे? तो इसका आंसर कीजिए आप लोग एक बार, क्वेश्चन नंबर बाईस का। एलिमेंट्स नामक पुस्तक के लेखक कौन थे आपको बताना है। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, क्या हो जाएगा? यूक्लिड। क्या हो जाएगा? यूक्लिड। आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन है, मानसिक, शारीरिक और सामाजिक विकास के लिए सर्वश्रेष्ठ विधि है। आपको बताना है इनमें से ऐसी कौन सी विधि है जो मानसिक, शारीरिक और सामाजिक विकास के लिए सबसे अच्छी विधि है। पहला है खेल विधि, दूसरा है आगमन विधि, तीसरा है निगमन विधि, चौथा है संश्लेषण विधि। तो बताइए इनमें से ऐसी कौन सी विधि है जो सामाजिक, मानसिक और शारीरिक हर प्रकार से सर्वश्रेष्ठ रहने वाली विधि है। इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, क्या हो जाएगा? खेल विधि। ऑप्शन नंबर एक सही है इसका, खेल विधि हो जाएगा। इसमें देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, ज्यामिति की समस्याओं को हल करने के लिए सर्वोत्तम विधि है। तो बताइए कि ज्यामिति की समस्याओं को हल करने के लिए इनमें से कौन सी विधि सर्वोत्तम हो जाएगी। पहला ऑप्शन है खेल विधि, दूसरा है आगमन विधि, तीसरा है निगमन विधि, चौथा है विश्लेषण विधि। तो क्वेश्चन नंबर चौबीस का सभी लोग आंसर करेंगे। सभी लोग आंसर कीजिए एक बार।
जितने भी साथी नए जुड़ रहे हैं वो चैनल को Subscribe कर लेंगे और हमारे सभी साथी लोगों से यही कहना है कि एक बार शेयर कर दीजिए क्लास को, सभी के पास में शेयर कर दें इस क्लास को। MATHS पेडागो पेडागोजी की क्लास जो आपको 10 से 15 नंबर दिलाएगी, तो एक बार सभी के पास में इसको शेयर कर दीजिए आप लोग। इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, क्या हो जाएगा? विश्लेषण विधि। जितने भी नए लोग जुड़ रहे हैं वो चैनल को Subscribe कर लीजिए अपनी CTET की बेहतरीन तैयारी के लिए। अगला क्वेश्चन है, पाई कैसी संख्या है? आपको बताना है कि पाई कैसी संख्या है, परिमेय या फिर अपरिमेय। क्वेश्चन आ चुका है एग्जाम में ये, पाई कैसी संख्या है, तो आंसर कीजिए आप लोग। इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, कैसी है ये? पाई कैसी संख्या है? अपरिमेय संख्या, इसको याद रखना आप लोग। पाई एक अपरिमेय संख्या है। आगे देखते हैं, ह्यूरिस्को का मतलब होता है, आपको बताना है ह्यूरिस्को का मतलब क्या होता है? खोज करना, अन्वेषण करना या फिर उपरोक्त सभी। ह्यूरिस्को का मतलब होता है अन्वेषण और खोज दोनों, यानी उपरोक्त सभी हो जाएगा। इसमें अन्वेषण करना भी होता है और खोज करना भी होता है। आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन है, शून्य की खोज किसने की सर्वप्रथम? आपको बताना है शून्य की खोज किसने की थी सबसे पहले। शून्य की खोज किसने की थी सबसे पहले? इसमें हो जाएगा आर्यभट्ट। किसने की थी आपको पता भी होगा, आर्यभट्ट ने शून्य शून्य की खोज सबसे पहले की थी। अगला क्वेश्चन है, शून्य का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? ये क्वेश्चन बढ़िया है, आपको बताना है शून्य का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? ब्रह्मगुप्त, आर्यभट्ट, अरस्तु या फिर वराहमिहिर। तो बताइए इसमें कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। शून्य का प्रयोग सबसे पहले किया गया था ब्रह्मगुप्त के द्वारा। आप लोग इसको याद रखेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे चलते हैं, त्रिभुज के तीनों अंतःकोणों का मान कितना होता है? 180 डिग्री, 280 डिग्री, 360 डिग्री या फिर 540 डिग्री। तो बताइए त्रिभुज के तीनों अंतःकोणों का मान कितना होता है? सभी लोग आंसर करेंगे एक बार। त्रिभुज के तीनों अंतःकोणों का मान होता है 180 डिग्री। कितना होता है? 180 डिग्री। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, पंचभुज के अंतःकोणों का मान कितना होता है? पंचभुज के अंतःकोणों का मान कितना होता है? 180 डिग्री, 280 डिग्री, 360 डिग्री या सौ या फिर 540 डिग्री। तो बताइए पंचभुज के अंतःकोणों का मान कितना होता है? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, 540 डिग्री। कितना होता है? 540 डिग्री। तो आप लोग एक बार कमेंट बॉक्स में बताना कि आज की हमारी क्लास आपको कैसी लगी। अगर क्लास अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और जितने लोग नए जुड़ रहे हैं वो लोग चैनल को Subscribe कर लीजिए। बाकी सभी लोग एक बार वीडियो को सभी के पास में शेयर कर देंगे। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Bye bye.